नमस्कार, मैं आशीष पाठक आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने परिवार Pariksha Plus में। सबसे ज़्यादा बच्चों की एक क्वेरी है कि सर RRB ALP का फॉर्म कैसे हम भरें, कहां पर हम किस जोन को चूज करें, कहां की कट ऑफ कम जाती है, इन सभी के डिटेल मैं यहां पर आपको बताऊंगा। और एक वीडियो आपको आलोक सर लेके आएंगे जिसमें आपको बताएंगे कि कहां पर कट ऑफ जो होता है, cut off analysis zone wise, कि आप कैसे आप फॉर्म को अगर फिल कर रहे हो तो किस जोन में आप सेफ हो, कितना जा सकता है, कहाँ की कट ऑफ, तो वो सब कुछ सीट पे भी डिपेंड करता है, प्लस बच्चों के फॉर्म कहाँ ज्यादा से ज्यादा अप्लाई कर रहे हैं उस पर भी डिपेंड करता है, और प्रीवियस जो डेटा है उसकी एनालिसिस भी हम कराएंगे। तो जो बच्चे चैनल पे नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लें, और जो एएलपी के लिए तैयारी करना चाहते हैं, आरआरबी लोको पायलट बनना चाहते हैं, तो Pariksha Plus एकदम आपका सस्ते दामों में कोर्स लेकर आया है। मात्र चार सौ निन्यानवे रुपए में आपको पूरा सीबीटी वन और सीबीटी टू का फुल कोर्स दिया जाएगा। उसके लिए आप Pariksha Plus ऐप पे जाइएगा प्ले स्टोर से, ठीक है, आप वहां से भी जा सकते हैं, और live dot Pariksha plus dot O R G website open करेंगे हमारा, तो यहां पर कोर्सेज में जब आप जाएंगे, ध्यान दीजिएगा, जब कोर्सेज में आप जाएंगे, यहाँ पे कोर्सेज में, कोर्सेज पे आपको आरआरबी चूज करना है, आरआरबी में जाइए, और आरआरबी में जाने के बाद आप यहां पर देखेंगे कि RRB ALP सीबीटी वन और सीबीटी टू दोनों के जो हैं ये आपके मात्र चार सौ निन्यानवे रुपए में। आप व्यू डिटेल करिए, आपको क्या-क्या इसमें दिया जाएगा, ये सब कुछ पूरा डिस्क्रिप्शन में लिखा गया है। लाइव क्लास रहेगी, पीडीएफ नोट्स रहेंगे, सेक्शनल टेस्ट रहेगा और डाउट सेशन रहेगा, और इसका जो वैलिडिटी है टेल एग्जामिनेशन तक है। आप यहां से परचेस कर सकते हैं। बाकी डिटेल में क्या एलिजिबिलिटी है सब कुछ यहां पर बताया गया, क्या-क्या सर्टिफिकेट चाहिए, ये सब कुछ आपके वीडियोस ऑलरेडी लगाए गए हैं, डेमो क्लासेस भी लगाई गई हैं, आप यहां से डेमो क्लासेस देख सकते हैं। चलिए हम आगे बात करते हैं कि क्या हमें कैसे फॉर्म को भरना है। जो दिक्कतें आप लोगों को हो रही हैं वो इस देखने के बाद लास्ट तक देखिएगा वीडियो, तब आपको पूरा कोई भी समस्या नहीं होगा, आराम से फॉर्म फिल कर लीजिएगा। जल्दीबाजी मत करिए, नहीं तो एक बार फॉर्म में गलती हो गई तो फिर पछताना ही है आपको। तो ये ध्यान रखिएगा, इसको एक बार अच्छे से देख लीजिए कि कैसे कैसे आपको फॉर्म फिल करना है। तो सबसे पहले तो मैं जोन बता दे रहा हूं कि पूरा जो जोन है आपका रेलवे का वो कहां कहां है। तो ये आप जब आप नोटिफिकेशन पढ़े होगे तो नोटिफिकेशन में पूरा ये जोन दिया गया है आपका कि कहां कहां पे कौन सा जोन है। थोड़ा सा मैं जूम कर दे रहा हूं आपको, ये देखो कि आपको कहां जाना है, अब उस आप पे डिपेंड करता है। आपको जॉब चाहिए कहीं भी भेज दे इंडिया के कोने में, तो आप उसके लिए तैयार हो तो कहीं चले जाओ। चेन्नई है आपके पास, तिरुवनंतपुरम है, बेंगलुरु है, मुंबई है, सिकंदराबाद है। ये तो ज़ाहिर सी बात है बंदा, बच्चा सोचता है कि कहीं हम अपने जोन में रहें, लेकिन जॉब मिल रहा है, कहीं भी मिले हम करने के लिए तैयार हैं। तो ऐसे जो बच्चे हैं तो वो आप तो कहीं भी फिल कर सकते हो, आपके लिए कोई जोन मायने नहीं रखता है फिर, ठीक है, ये ध्यान रखिएगा। हाँ, लेकिन आप चाहते हो कि नहीं हम नॉर्थ वाले में ही पार्ट में रहें, आप इतने ही पार्ट में रहना चाहते हो, आप नीचे साउथ की तरफ नहीं आना चाहते हो, तो आपके पास ये बेहतर विकल्प है कि इस जोन में आप फॉर्म भर सकते हो। चंडीगढ़ हो गया, भोपाल, बिलासपुर, ठीक है। सबसे ज्यादा अगर हम सीट की बात करें ना तो यहाँ बिलासपुर में आपको है, फिर आपका रांची है, पटना है, प्रयागराज है, कोलकाता है, सिलीगुड़ी है, तो यहाँ पे आप इस जोन में अगर आना चाहते हो। बाकी अजमेर, राजस्थान, ये वाला अहमदाबाद हो गया। अब रही बात की सिकंदराबाद, यहाँ पर बच्चे फॉर्म इसलिए फिलअप करते हैं ज्यादा से ज्यादा इस जोन में कि यहाँ पे कई बार रिसेंट में देखा गया है पिछले कि कट ऑफ जो है कम जाती है, लेकिन यही आपके हर लोगों की, क्योंकि अब बेरोजगारी का ज्यादा ही है कि बेरोजगारी ज्यादा बढ़ चुकी है और सीटें भी आप जान रहे हो कि इस बार सबसे कम ही सीट आई है, तो उस हिसाब से इस सिकंदराबाद में जब सीटें ज्यादा हैं यहाँ पर और बिलासपुर पे सीट आपकी सबसे ज्यादा है। आपको मैं सीटों की संख्या भी दिखाऊंगा। तो यहाँ सबसे ज्यादा सोचते हैं बच्चे कि नहीं यहाँ कोई जाना नहीं प्रेफर करता है। ऐसे ही तो सभी बच्चे डालते हैं फॉर्म कि नहीं चलो ठीक है यहीं पर डाल दें, यहाँ से कट ऑफ कम जाएगी। तो यहाँ जब फॉर्म की संख्या बढ़ेगी, सीट भी ज्यादा है, तो सीट ज्यादा होने के कारण भी क्या होगा, एप्लीकेशन बढ़ जाएगा। अब यहाँ पे जब एप्लीकेशन बढ़ेगा तो जाहिर सी बात है कि कट ऑफ भी उसकी उसी अकॉर्डिंग बढ़ेगी। लेकिन अभी तक हर बार की अपेक्षा देखा गया है कि इस जोन यहाँ पर जो सिकंदराबाद की जो है कट ऑफ, बाकी प्रयागराज हो गया, ठीक है, इन सभी से गोरखपुर हो गया, इन सभी से कम ही गई है, है ना। तो मात्र 10-12 नंबर का अंतर रहता है, ये ध्यान रखिएगा। अब यहां पर आते हैं हम लोग कि जोन में आपको कहां कहां पे सीटें कितनी हैं वो हम आपको दिखा देते हैं कि यहां देखिए सभी को सब जोन में भी डिवाइड किया गया है, आपको दिख रहा होगा। जैसे अहमदाबाद में डब्ल्यू आर एन जोन है, ठीक है, कुछ में एक ही जोन है सब जोन, और बाकी में आपके एक एक सिंगल सिंगल जोन दिए गए हैं। तो यहाँ देखो अजमेर है, बेंगलोर है, भोपाल है, भुवनेश्वर है, तो भुवनेश्वर में भी आपके 104 सीट है यूआर की, ये ध्यान रखिएगा। बिलासपुर में देखिए दो है, सेंट्रल का है, साउथ ईस्ट कोस्ट रेलवे भी है, तो दो जोन आपके हैं यहाँ पे, सब जोन भी डिवाइड किए गए हैं बिलासपुर में। तो सबसे ज्यादा सीट आपकी अगर हम बात करें तो चार सौ तिरासी प्लस संतावन सीटें आपकी यहां पर हैं बिलासपुर में है। उसके बाद से अगर हम बात करें यहां पर तो सब में यही बयालीस, संतावन, छब्बीस, पचपन। यहां कोलकाता में आ जाओगे तो यहां पर भी आपके 155 प्लस तीस है, यहां पे 155 प्लस तीस है, ठीक है, पांच एक सौ पचासी सीट है। इसके बाद से अगर हम बात करें यहां नीचे थोड़ा सा चले आओगे हाँ, सिकंदराबाद की जो बात करें तो बहुत बच्चे बोलते हैं सर कहां से फॉर्म डालें, तो अब सेकेंड हाईएस्ट सीट आपकी जो अगर बात किया जाए तो ये यहां पर आपको सिकंदराबाद में मिलेगी। 228 प्लस 80 सीट यहां पर है। हाँ, तो ये आपके कुछ इतने सीट हैं यहां पर, आपको सबसे ज्यादा बिलासपुर में है, तो जहां सीट है तो जाहिर सी बात है कंपटीशन वहां बढ़ भी जाएगा। तो ऐसा नहीं है कि हर बार कम गया था तो इस बार भी कम जाएगा। हाँ, लेकिन एक मानसिकता ये भी होती है कुछ स्टूडेंट की कि अब उतना दूर क्या करने जाएं, ठीक है। अभी भी कुछ बच्चे जो वहां ज्वाइनिंग कर लिए, अब आपने अपने स्टेट में आने की कोशिश करते हैं कि वहां से तैयारी करना स्टार्ट करते हैं, लेकिन सबसे पहला फेज तो ये होता है ना कि हमें जॉब मिल जाए, कहीं भी मिल जाए, तो हम सीट जहां ज्यादा रहेगी उसी के अकॉर्डिंग भरेंगे। एक तो इस बार सीट भी कम आई है तो इस वजह से यहाँ पर फॉर्म भी ज्यादा भरे जाएंगे, तो उस हिसाब से अपने विवेक के हिसाब से आप लोग यहाँ पर ध्यान दीजिएगा कि मेरे अकॉर्डिंग जाहिर सी बात है जब सीटें हैं तो कहीं ना कहीं आपका जहां पे मान लो अभी यहाँ एकदम छोटे छोटे सीटों में भर दोगे 10-15 सीट में तो कहां से होगा, जाहिर सी बात है वहां की तो जन, जनसंख्या है, अब 15 सीट आप बोलो मुजफ्फरपुर से भर दें तो मुश्किल है। तो जाहिर सी बात है जब सीटें जहां पे है तो यही मानिए कि कंपटीशन होगा, लेकिन जब सीट है तो कंपटीशन में आपको एक ही सीट तो लेना है, तो उसके अकॉर्डिंग आप मेहनत करिए। तो मेरे अकॉर्डिंग अगर बेस्ट है तो बिलासपुर अगर आपको जॉब लेना है तो सिकंदराबाद जरूर भरिए, क्योंकि यहाँ पे सीटों की संख्या ज्यादा है, ठीक है। अब आते हैं जब आप फॉर्म को फिल करना स्टार्ट करेंगे, जैसे ही रजिस्ट्रेशन पे आप क्लिक करेंगे तो रजिस्ट्रेशन पे क्लिक करते ही आपके सामने ये आपका पूरा ओपन हो जाएगा। यहां आप देखिए, यहां पूछ रहा है are you currently debarred for any RRB और आरआरसी, मतलब आपको कहीं आरआरबी और आरआरसी से डिबार्ड तो नहीं किया गया किसी वजह से, कहीं कभी चीट उट करते हुए पकड़े तो नहीं गए, तो यहां पे नो कर देना, यस करोगे तो फिर आप एलिजिबल नहीं रहोगे, ये ध्यान रखिएगा। अब यहां लेजिक सर्जरी के बारे में आपसे पहले ही पूछ लिया है कि आपने सर्जरी तो नहीं कराया है, तो यहां पर जरूर कर दीजिएगा नो, अगर कराया होगा तो दिक्कत हो जाएगी आपको मेडिकल में। Any person with a benchmark, अगर डिसेबिलिटी वाला है तो वो भी आप यहां चूज कर लीजिए, बाकी आपका डिटेल आपसे मांगेगा अगर यस करोगे तो। <coughs> आपकी नेशनलिटी पूछेगा तो इंडियन आप यहां, उसके बाद से आपका पर्सनल इंफॉर्मेशन यहां पर आपसे पूछा जाएगा। तो पर्सनल इंफॉर्मेशन में अपना फुल नेम यहां पर रखोगे, एक बार अपना फुल नेम यहां पर डालोगे, फुल नेम पूरा, उसके बाद से आप उसी को रीटाइप कर देंगे पूरी तरह से। तो दोनों बार आपको पूरा पूरा नाम डालना है, आपका जो भी पूरा नाम होगा, ठीक है, कुमार के साथ है तो पूरा नाम डालिएगा, तो यहां पर पूरा फुल नेम आपको फिल करना है। उसके बाद से अगर हम बात करते हैं तो यहां डीओबी आपको डालना है, डेट ऑफ बर्थ डालना है, चूज करना है, फिर से उसी को रीटाइप करना है। जो डेट ऑफ बर्थ आप चूज करोगे वही यहाँ पे, और ये सभी टेंथ के मार्कशीट के अकॉर्डिंग आपका होना चाहिए, ये ध्यान रखिएगा। इसके बाद से यहाँ अपना जेंडर चूज करना है, यहाँ पे जेंडर को फिर से रीटाइप करना है, रीचूज करना है। फिर यहाँ फादर्स नेम वही हाई स्कूल के हिसाब से, और यहाँ फिर से फादर नेम्स को रीटाइप करना है, ये ध्यान रखिएगा। मदर्स नेम, मदर्स नेम को रीटाइप करना है, और फिर यहाँ पे आधार वेरिफिकेशन आपसे पूछेगा, ठीक है। आधार वेरिफिकेशन में क्या है कि आप यहाँ पर आधार कार्ड है तो आप यहाँ से नंबर डालिए आधार का, वेरीफाई यूजिंग आधार कर दीजिए, तो वहाँ ओटीपी आएगा, वेरीफाई हो जाएगा आपका। यहाँ पे ओटीपी ध्यान रखिएगा। तो ये आधार से आपका पूरा आधार भी आपका वेरीफाई हो गया। उसके बाद से यहाँ कॉन्टैक्ट डिटेल है, तो यहाँ आपका ओटीपी वेरिफिकेशन होगा। आप ईमेल आईडी डालिएगा, अपना ईमेल आईडी वही डालिएगा जो आपका हो। पता चले आप लोग मैक्सिमम फॉर्म कहाँ फिल कराते हो, साइबर कैफे पे, तो साइबर कैफे वाला अपना डाल देता है और उल्टा सीधा कुछ भी भर देता है। अपने फॉर्म भराते समय साइबर कैफे पे भी भरवा रहे हैं तो वहां खुद मौजूद रहिए कि भैया नहीं ऐसा नहीं, मेरे सामने मेरा फॉर्म भरिए। वो कुछ भी गलती कर देंगे, फिर बाद में आप कहोगे कि सर ऐसा हो गया, दिक्कत हो गई। तो ये ध्यान रखिएगा, फॉर्म में दिक्कत मत करिएगा, एक एक स्टेप बता रहा हूं। यहां पर आपको पूरा का पूरा email ID, correct email ID डालनी है। उसके बाद से यहाँ पे जैसे ईमेल आईडी डालोगे आप पे ओटीपी जाएगा कि आप तभी आप जान जाना कि मेरी ईमेल आईडी सही है कि नहीं। वहां ओटीपी डाल के इसको वेरीफाई करोगे। फिर आपका मोबाइल नंबर जो चलता हुआ हो, ठीक है, अपना मोबाइल ही नंबर डालिएगा और फिर यहाँ पर ओटीपी आपका वेरीफाई हो जाएगा। ये दोनों वेरीफाई होने के बाद आप अपना एक पासवर्ड क्रिएट करेंगे और पासवर्ड जो होगा, पासवर्ड में एक स्मॉल लेटर, एक कैपिटल लेटर होना चाहिए, एक कैपिटल लेटर, एक से ज्यादा भी रख सकते हो, लेकिन एक कैपिटल लेटर होना जरूरी है। एक कैपिटल होना चाहिए, एक स्मॉल लेटर होना जरूरी है और एक आपका बोल सकते हो स्पेशल करेक्टर, यहां लिखा है ना स्पेशल करेक्टर और नंबर, ये सब होना चाहिए। तो एक कैपिटल अल्फाबेट होना चाहिए, अल्फाबेट होना चाहिए और एक स्मॉल अल्फाबेट होना चाहिए और एक at the rate special character होना चाहिए और एक नंबर होना चाहिए, ठीक है। ये मतलब एक, एक से ज्यादा भी हो सकता है, ये तो मिनिमम है, मिनिमम इतना होना ही चाहिए। बाकी आप बना सकते हो अब जो भी आपको याद रहे उसको एक बार फिर से यहां पर बना लिखेंगे, पासवर्ड आपका कंफर्म हो जाएगा। फिर ये आपका कैप्चा कोड डाल के आप नीचे जैसे ही यहां पर आएंगे तो नीचे पर आप इसको नेक्स्ट कर देंगे, प्रीव्यू करके रजिस्ट्रेशन आपका हो जाएगा। और जैसे ही रजिस्ट्रेशन होगा तो आपके सामने ये रजिस्ट्रेशन स्लिप ओपन होगी। इसमें आपका पूरा नाम, सब कुछ डिटेल आपको यहां पर दिया रहेगा, एक बार देख लेंगे। और जैसे यहां से नेक्स्ट करेंगे आप नेक्स्ट करते ही आपको ये लॉगिन पेज आ जाएगा। रजिस्ट्रेशन अब आपका हो गया, तो आप अपना ईमेल आईडी नंबर डाल के या मोबाइल नंबर डाल के यहां पर लॉगिन कर सकते हैं। देखिए मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी पूछा है, पासवर्ड जो आप बनाए हैं वो डालिएगा, कैप्चा कोड डालिए। जैसे ही आप यहां पर एंट्री लॉगिन करेंगे, लॉगिन होने के बाद आपके सामने कुछ ऐसा विंडो ओपन हो जाएगा, ये ध्यान रखिएगा। तो इसमें आपको पूरा का पूरा देखिए मीडियम ऑफ एग्जामिनेशन, ये ध्यान रखिएगा आप चूज करते समय इंग्लिश बाय डिफॉल्ट मीडियम होता है पेपर का, इंग्लिश तो रहेगा ही रहेगा, और जो भी बच्चे रीजनल वाले हैं वो इन तेरह तेरह लैंग्वेज में से चूज कर सकते हैं, जो बंगाली, गुजराती, हिंदी, कन्नड़, कोंकणी, मलयालम, ये सब जो लैंग्वेज दिया गया है ये ध्यान रखिएगा। तो ये आप यहां से अलग से लैंग्वेज भी चूज कर सकते हो। तो यहां ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म आएगा। इसके बाद से अब जैसे ही यहां ऑनलाइन एप्लीकेशन पे क्लिक करेंगे आपके सामने ये खुल के आ जाएगा और सबसे पहले ही आपको चूज करना है क्या आप किस ZONE से भर रहे हैं फॉर्म को। तो यहां आपको ZONE सेलेक्ट करना है। तो ZONE आपको मैंने बता दिया, जहां ज्यादा सीटें हैं तो जाहिर सी बात है 10-15 सीट के लिए तो फॉर्म भरोगे नहीं, हाँ, तो उस हिसाब से आप ZONE सेलेक्ट कर लें। एक ही ZONE से भर सकते हैं, दो ZONE से भर भी नहीं सकते हैं। तो यहाँ ध्यान रखिएगा, कोई एक ही तो पेपर देने जाओगे, तो ये ध्यान रखिएगा यहाँ पे आप ZONE सेलेक्ट करिए। और इस ZONE में क्योंकि यहाँ पे दो थे, एक आपका ईस्ट कोस्ट रेलवे वाला था और एक आपका था साउदर्न कोस्ट रेलवे, तो ये आपके दो आपके जो ZONE के आएंगे, इसमें जो वैकेंसी है इन दोनों पे आप टिक कर दीजिए। कहां पे आप प्रेफर करना चाहते हैं, ईस्ट कोस्ट में जाना चाहते हैं या साउदर्न में जाना चाहते हैं। तो ये है तो ZONE सिकंदराबाद का ही है, उसमें भी सब ZONE दिए गए हैं, सिकंदराबाद में भी सब ZONE दिया गया है, तो ये आपके दो सब ZONE हो जाएंगे। और जैसे ही आप नेक्स्ट करेंगे, नेक्स्ट करने के बाद पूरा डिटेल आपको यहां पर ओपन हो जाएगा। इसमें आपकी personal detail, others detail, educational qualification, upload profile, document, preference and preview, ये वाला चीजें आएंगी। फिर प्रीव्यू के बाद जैसे आपका पेमेंट होगा, क्या क्या चीजें आपको ध्यान रखनी है। बैंक डिटेल आपको यहां पर मांगा जाएगा, वो बहुत करेक्ट भरना है, वो क्यों भरना है वो भी मैं बताऊंगा। यहाँ पे आपका जो रजिस्ट्रेशन के समय आपने चूज किया वो सब चीजें रहेंगी। यहाँ पर आप मैरिड हो कि नहीं वो चूज करना है, रिलीजन चूज करना है हिंदू, ठीक है। उसके बाद से आप जो भी होगा वो चूज कर लीजिएगा। यहां पे आप प्रकार है choice of language of examination, ठीक है। यहां से आप अपना लैंग्वेज चूज करोगे एग्जामिनेशन का, ठीक है। जो भी आपको रीजनल लैंग्वेज चाहिए तो रीजनल लैंग्वेज आप यहां से चूज कर सकते हैं। उसके बाद से नेक्स्ट जैसे ही आप उसी पेज पर, ऐसा नहीं उसी पेज पर आप देखोगे तो बाकी चीजें रहेंगी। आपको मार्क्स बताना है, दो मार्क्स बताने हैं, आपके कोई भी पहचान के मार्क्स होने चाहिए, तो आपके चेहरे पे मार्क्स है, चाहे कहीं भी आपके मार्क है, तो वो आपको यहां पर बताना है, आइडेंटिफाई मार्क होगा वो, तो वो जरूरी है, दोनों नेसेसरी है आपको।
यहाँ देखिए जब लैंग्वेज पे जाएंगे तो इतने सारे लैंग्वेज आ रहे हैं आपके पेपर के, इंग्लिश तो रहेगा ही रहेगा, साथ साथ इनमें से आप कोई भी लैंग्वेज चूज कर सकते हैं, ये ध्यान रखिएगा, ठीक है। उसके बाद से आपकी कम्युनिटी डिटेल आएगी। कम्युनिटी डिटेल में आप ऐसे यहां से सेलेक्ट करेंगे, उसको भर देंगे, फिर एड्रेसेस आएगा आपका। यहां देखिए कम्युनिटी डिटेल पर चूज करेगा, उसके बाद से आपका यहाँ पर परमानेंट एड्रेस पूछेगा कि एड्रेस क्या है, प्रेजेंट एड्रेस क्या है, परमानेंट एड्रेस क्या है। तो जहां आप रह रहे हैं इस समय, कुछ कर रहे हैं, वहां का एड्रेस डाल दीजिए और परमानेंट एड्रेस आप अपना घर का डाल दीजिए, ठीक है। चाहे तो आप दोनों सेम कर सकते हो, कोई एक एड्रेस डालिए, परमानेंट भी वही हो कर दीजिए, आप घर का ही डाल सकते हैं, अपने गांव का ही डाल सकते हैं, ये ध्यान रखिएगा। तो यहाँ पूरा बाकायदे से अपना स्टेट, डिस्ट्रिक्ट क्या है, पिन कोड क्या है, ये सब कुछ अच्छे से डालिएगा, ये ध्यान रखिएगा, इसमें कोई गलती मत करिएगा आप सभी। इसके बाद से आप जैसे ही आप अपना पूरा एड्रेस डाल लेंगे, फिर जब नेक्स्ट करेंगे तो नेक्स्ट करने के बाद यहां आपसे पूछेगा कि क्या आप एक्स सर्विसमैन हैं, तो आप नो कर दीजिए। आप फिजिकली डिसेबल हैं तो पहले से ही पूछ लिया था, तो यहां पर ऑलरेडी नो आएगा क्योंकि रजिस्ट्रेशन के समय ही आपसे ये पूछा गया था। उसके बाद से आपसे यहां पर देखिए ईबीसी होल्डर मतलब इकोनॉमिक बैकवर्ड क्लास, आपके पास सर्टिफिकेट है तो आप चूज करके यहां पर लगाओगे, यस करोगे तो उसकी चीजें पूछेगा सर्टिफिकेट के बारे में। और मैं एक अलग से वीडियो बनाऊंगा कि क्या-क्या डॉक्यूमेंट जरूरी है, किसके किसके लिए और कितना रिसेंट होना चाहिए, सेंटर का चलेगा या स्टेट का चलेगा, ये ध्यान रखिएगा। अब फिर जैसे ही आप आगे बढ़ेंगे, आप आगे बढ़ेंगे तो यहां ध्यान दीजिए, अब यहां पर आपको पूछ रहा है कि डिटेल, हाँ यहां पर आपसे क्या पूछ, detail the serving railway applicant. अगर आप एम्प्लॉय हैं, are you employ for Indian railway, तो आप चूज करिए और अपना डिटेल भरिए। अगर इंडियन रेलवे के एम्प्लॉय रहे हैं तो, नहीं रहे हैं तो नो ऑप्शन कर दीजिए, जाहिर सी बात है। अब यहां पर आपसे are you course completed act apprenticeship, apprentice में आपने कोर्स किया है उस एक्ट के तहत, तो आप यहां सेलेक्ट कर लीजिए, नहीं तो आपका आईटीआई वाईटीआई है, अप्रेंटिस नहीं है, ठीक है, अप्रेंटिस के अकॉर्डिंग नहीं किया है तो आप न चूज करिए, इसको नो कर दीजिएगा, ठीक है। अगर सिंपल आप डिप्लोमा, डिग्री और आईटीआई वाले हो तो। उसके बाद से यहां पर आपसे अकाउंट डिटेल मांगेगा, bank detail for refund fees, जो इसकी फीस है वो रिफंड होती है ना, तो आपके जब प्री आप दे लोगे, जितने लोग क्वालिफाई होंगे उनका तो ठीक है, जिन लोग क्वालिफाई नहीं हुए ये ध्यान रखिएगा, यहां पर फीस आपका जब भी आप एग्जाम दे लेते हो, जब रिजल्ट आ जाता है तो ये आपकी फीस रिफंड की जाती है। तो आप अपना अकाउंट नंबर जो चल रहा है, ठीक है, अपना नाम अकाउंट का, account number, confirm account number सही सही डालिएगा, तभी आपके पैसे जो हैं वापस आएंगे, ये ध्यान रखिएगा। आईएफएससी कोड, बैंक का नाम, बैंक का एड्रेस, ये सब अपने आप आ जाएगा। जैसे ही आप आईएफएससी कोड डालोगे, यहाँ कंफर्म करोगे, अपने आप बैंक का नाम ले लेगा और एड्रेस भी ले लेगा कि कहाँ का आपका बैंक है। आईएफएससी से ही वो एड्रेस ले लेता है बैंक का, तो ये सही डालिएगा, पता चले रिफंड वाला डाल दिया कौन, आपका साइबर कैफे वाला, तो पहले तो पेमेंट कर देगा आपसे इतने रुपए का, उसके बाद से जब रिफंड आएगा तो उसी के अकाउंट में आएगा। तो यहाँ पर अपना अकाउंट नंबर डालना, नहीं तो वो अपना पेमेंट तो करता ही है, लेकिन रिफंड भी उसी के पास आ जाता, तो बारह हजार रुपया से ऊपर पहुंच जाओगे फॉर्म में। चलो यहाँ पर आते हैं हम लोग। अब जैसे ही आओगे तो एजुकेशन वाले डिटेल में, तो यहाँ एसेंशियल क्वालिफिकेशन आपसे पूछेगा। अब एसेंशियल क्वालिफिकेशन तो वही है, आप टेंथ प्लस के साथ अगर आपने क्या किया है, आईटीआई किया है, जो भी ट्रेड आपको दिया गया है, इसकी एक डिटेल वीडियो बनाई गई है जिसका डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है, आप क्वालिफिकेशन वहां से चेक कर सकते हैं। उसके बाद से आपका यहाँ बोला है कि अगर आपने टेंथ के साथ क्या किया हो, आपने अप्रेंटिसशिप किया हो, एक्ट यही बोला है, नेशनल अप्रेंटिसशिप एक्ट के तहत आपने इन इन ट्रेड से किया हो तो आप चल सकते हैं। और दूसरा लास्ट आपका है, आपने डिग्री या डिप्लोमा किया हो, किससे, इलेक्ट्रिकल, ऑटोमोबाइल, मैकेनिकल या इलेक्ट्रॉनिक्स से, इन ट्रेड से आपने किया है तो आप फॉर्म को फिल कर सकते हैं। यहाँ पूरा पूरा दिया गया है तीसरा क्वालिफिकेशन। उसके बाद से आप जैसे ही नेक्स्ट करेंगे तो उसी वाले पेज पर ऊपर दिया गया है और यहां से अब आपका एजुकेशन क्वालिफिकेशन चूज करने के लिए आएगा। यहां आप देखिए, जैसे ही आप <clears throat> टेंथ आपका हो जाएगा, टेंथ का डिटेल भर देंगे। टेंथ का डिटेल भरने के बाद यहां से आपका क्या पूछेगा, टेंथ का पूरा रोल नंबर, हर चीज कब पास किए वो सब भरने के बाद आपसे ट्रेड वो वाला आईटीआई वाला पूछेगा कि आपने क्या किया है। तो यहाँ एनएसी आ रहा है, नेशनल अप्रेंटिसशिप सर्टिफिकेट का आ रहा है, एक आईटीआई आ रहा है और three year diploma in engineering और डिग्री इन इंजीनियरिंग। ठीक है, ये तीन चीजें आपके एक दो तीन चार चीजें आ रही हैं। इनमें से जो आपने किया, अगर डिप्लोमा किया है तीन साल वाला, यहां लिखा भी है इसीलिए तीन साल का डिप्लोमा, ऐसा नहीं कि एक साल और डेढ़ साल वाला नहीं, तीन साल वाला अगर डिप्लोमा आपने किया है तो वो चीजें यहां पर चलेगा, तो वो आप यहां से भर सकते हैं। बाकी अपना ट्रेड यहां से चूज करेंगे, है ना, स्टेट बताएंगे कहां से किए हैं, किस जगह से किए हैं, उसका यहां पर बताना है, डिस्ट्रिक्ट कौन सा था, कॉलेज का नाम क्या था, पासिंग ईयर क्या था, ये सभी आपको यहां पर फिल करना है। जैसे ही आप फिल करेंगे तो यहां पर देखिए, यहां पर डिग्री इन इंजीनियरिंग आपने चूज कर लिया। चूज करने के बाद यहां आपके पास आएगा ट्रेड, किस ट्रेड से हैं आप, तो ऑटोमोबाइल, इलेक्ट्रिकल, इलेक्ट्रॉनिक्स, मैकेनिकल, ये आप डिग्री और डिप्लोमा में ये ट्रेड आपके आएंगे। इसमें से आप इलेक्ट्रिकल के हैं, इलेक्ट्रॉनिक्स के हैं, मैकेनिकल के। अब कहेंगे बच्चे कि सर मैंने इलेक्ट्रॉनिक्स एंड कम्युनिकेशन इंजीनियरिंग किया है, तो मैं कौन सा ट्रेड चूज करूं? तो भाई जो बीटेक चाहे डिप्लोमा आपने इलेक्ट्रॉनिक्स एंड कम्युनिकेशन या टेली कम्युनिकेशन किया है, तो आप उसमें कौन सा उसका जो मेन ब्रांच होता है इलेक्ट्रॉनिक्स इंजीनियरिंग, उसको चूज करेंगे। ऐसे ही इलेक्ट्रिकल एंड इंस्ट्रूमेंटेशन ईईई जो होता है, उससे आपने किया इलेक्ट्रिकल एंड इलेक्ट्रॉनिक्स इंस्ट्रूमेंटेशन किया है, तो वो ट्रिपल ई जो होता है वो आपकी किससे होती है, ठीक, वो आपके इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग में आएगी। ऐसे मैकेनिकल के आपके ब्रांच होते हैं, ऑटोमोबाइल के जो ब्रांच होंगे वो ऑटोमोबाइल इंजीनियरिंग में आएंगे, जो सब ब्रांच कहलाते हैं, ये ध्यान रखिएगा। तो ऐसा नहीं है कि बच्चा जो ईसीई वाला है वो नहीं भर सकता है, इलेक्ट्रॉनिक्स एंड टेलीकम्युनिकेशन वाला नहीं भर सकता है, भर सकते हैं, ठीक है, फॉर्म को भर सकते हैं आप, ये ध्यान रखिएगा। यहां आप देख लीजिएगा कि कहां से आपने किया है, ये चीजें ध्यान रखिएगा, ठीक है। चलो अब आगे हम कब आपने पास आउट किया वो सब कुछ आप डिटेल भर दीजिएगा। यहां पर अगर आप आईटीआई वाला चूज करते हैं क्वालिफिकेशन कि आपने आईटीआई किया है, तो ये सभी ट्रेड आपके सामने यहां पर रहेंगे कि कौन कौन सा ट्रेड है। अभी मैंने डिग्री वाला आपको बता दिया, डिग्री और डिप्लोमा ऑलमोस्ट वैसे ही रहेगा, बाकी आईटीआई में ट्रेड बढ़ जाते हैं जितना ट्रेड दिया है। तो इन ट्रेड में से आपका जो भी ट्रेड है वो ट्रेड आप चूज कर लीजिएगा कि आपके कौन से ट्रेड हैं, electrician, electronics mechanic fitter, heat engine instrument, machinist, diesel, motor vehicle, radio and TV, ये सभी आप ट्रेड चूज कर लीजिएगा। बाकी इंस्टीट्यूट का नाम, पासिंग ईयर, ये सब फॉर्म में आप फिल कर दीजिएगा। तो ये आपका आईटीआई वालों के लिए हो गया। बाकी डिग्री डिप्लोमा में तो बस वही चीजें जितना मैंने बताया, इलेक्ट्रिकल, इलेक्ट्रॉनिक्स, ऑटोमोबाइल। जैसे ही आप नेक्स्ट आप आगे बढ़ेंगे इसके बाद तो आपका फोटो अपलोड करने के लिए आएगा। फोटो कैसा होना चाहिए यहां पर पूरा डिटेल लिखा गया है, क्या होना चाहिए फोटो में। यहां देखिए कलर पासपोर्ट फोटोग्राफ होना चाहिए, व्हाइट बैकग्राउंड होना चाहिए। ऐसा नहीं कि हाँ पीछे आपका जो बैकग्राउंड है कुछ भी हो, आपका जो बैकग्राउंड होना चाहिए फोटो का वो व्हाइट होना चाहिए। आप लोग उल्टा सीधा अपलोड कर देते हो, बाद में वो रिजेक्ट होके आता है कि या तो इस वजह से रिजेक्ट हो गया आपका फॉर्म, तो ये सब ध्यान रखिएगा, ठीक। किस फॉर इसका जो साइज होगा वो इतने बाई इतने पिक्सल्स में होना चाहिए, जेपीईजी और जेपीईजी का फॉर्मेट होना चाहिए, है ना, 30 से 70 केबी के बीच में होना चाहिए आपका जो है, नहीं तो अपलोड नहीं होगा, वो बार बार यही बोलेगा 30 केबी से लेकर 70 केबी के बीच में आपका क्या होना चाहिए, फोटो का साइज होना चाहिए, ठीक है। Photograph taken using mobile and selfie portrait में result in rejection of application. यहां साफ साफ लिखा है कि अगर सेल्फी टाइप का कुछ है तो उस प्रकार का फोटोग्राफ आपका नहीं चलेगा। The photo should have clear front view of the candidate without cap and dark glasses. चश्मा वश्मा लगा के वीआईपी बन के मत फोटो खिंचवाना, ये ध्यान रखिएगा। उसके बाद से बोला facial feature should be clear, not be covered by any item such as mask, hair of head, cloth, shadow, jewellery, ये सब नहीं पहनना है कि आपका फेस ढका हुआ है, एकदम क्लियर होना चाहिए, ये चीजें ध्यान रखिएगा। मास्क लगा के नहीं करना। तो ये सब आप जानते ही हो, पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ होना चाहिए, इसमें पूरा डायमेंशन दे दिया है और 30 से 70 केबी के बीच का होना चाहिए, ठीक है। आप जहां भी जाएंगे फोटो खिंचवाने, व्हाइट बैकग्राउंड पर खिंचवाइएगा, उनसे बोल दीजिएगा भैया वो आपको बना के दे देंगे 30 से 70 केबी में। आप जो है पीडीएफ फाइल भी आप उसका ले जेपीजी फ़ाइल में आप ले लीजिएगा, ठीक है। जब भी जैसे जरूरत पड़ेगी आप उसे रिसाइज भी कर सकते हैं, वो आपको रिसाइज करके दे देंगे। ये ऑलमोस्ट इतना चलता ही है हर जगह, ठीक। अब आगे जब बढ़ोगे तो यहाँ सिग्नेचर आपसे मांगेगा, सिग्नेचर में भी सेम चीजें हैं, ध्यान दीजिएगा। 30 केबी से ये भी होना चाहिए, 30 केबी से 70 केबी के बीच में आपका सिग्नेचर भी होना चाहिए और आपका फॉर्मेट भी वही जेपीजी वाला ही चलेगा, ठीक। किसी किसी में जेपीजी माँगता है, किसी किसी में पीएनजी माँगता है, तो वो ध्यान रखिएगा। फिर जैसे ही आप आगे बढ़ेंगे तो आपका ये जो सीबीटी 2 में आपका जो पेपर होगा पार्ट 2 वाला, पार्ट बी जो होता है वो ट्रेड वाला जो होता है, जो क्वालिफाइंग होता है, उसके लिए आपसे यहाँ पर पूछेगा कि कौन सा पेपर आप देना चाहते हैं। तो जैसे हमने इलेक्ट्रॉनिक्स चूज करेंगे वहाँ पर, ठीक है, आप ट्रेड में अपना इलेक्ट्रॉनिक्स चूज करेंगे तो पेपर में आपके दो ऑप्शन आएँगे, एक आएगा इलेक्ट्रॉनिक्स मैकेनिक्स और मैकेनिक रेडियो और टीवी, दो पेपर आएँगे, इनमें से ही आपके क्वेश्चंस पूछे जाएँगे जो क्वालिफाइंग वाला पेपर होता है, पार्ट बी जो सीबीटी का पार्ट बी होता है वो। बाकी लास्ट में भी एक बार ऑप्शन आपको देता है, शुरुआत में आपसे तो चूज करा ही लेता है कि भैया किस ZONE से भरना। अगर मूड बदल गया लास्ट तक फॉर्म भरते भरते तो आप यहाँ पर एक बार कंफर्म कर सकते हो कि भाई आप यही में हो या चेंज करना चाहते हो। Click here to change RRB zone. अगर आपको लग रहा है ZONE चेंज करना है तो अंतिम तक फीस सबमिट करने से पहले आप इसे चेंज भी कर सकते हो, ठीक। ये ध्यान। अब मैं बताऊँ अलग-अलग में क्या-क्या दिखेगा ये। जैसे अगर आप आपने मैकेनिक्स वाला चूज किया है, है ना, आपने अगर मैकेनिकल ट्रेड चूज किया है तो मैकेनिकल में आपको ये सब ट्रेड आपको दिखेगा। ध्यान रखिए, मैकेनिकल में आपको ये ट्रेड दिखेंगे, fitter, mechanic motor, tractor mechanic, mechanic diesel, turner, है ना, मैकेनिस्ट, उसके बाद से हीट इंजन। तो ये सब आपके ट्रेड आपके किसमें, मैकेनिक इंजीनियर, मैकेनिकल इंजीनियर में आपको दिखेंगे, ये ध्यान रखिएगा। इसके बाद से अगर आपने इलेक्ट्रिकल चूज किया, हाँ ये आपका वो ऑटोमोबाइल वाला है, तो ऑटोमोबाइल वाले में भी अगर आपने ऑटोमोबाइल से चूज किया है तो ऑटोमोबाइल में भी पार्ट बी के लिए आपका ये पेपर के लिए आपके चूज आएँगे। इसमें कुछ चीजें आपके सेम टू सेम मैकेनिकल के लिए तरह ही है ये भी। तो यहाँ पर आपका मोटर व्हीकल वाला भी है, ट्रैक्टर मैकेनिक भी है, मैकेनिक डीजल भी है, हीट इंजन भी है, refrigeration and air conditioning mechanic भी है, ठीक। तो ऑलमोस्ट ऑटोमोबाइल इंजीनियरिंग में भी इतने पेपर आपको आएँगे कि इनमें से आप किसके लिए पेपर चूज करना चाहते हो वो उन्हीं से प्रश्न रहेगा। और ये आप अपने सिलेबस में पढ़े होंगे, जो भी आपने किया है उसमें आपने पढ़ा होगा, इन्हीं से क्वेश्चंस आएँगे। अब अगला जो है हाँ, इसमें एक इलेक्ट्रिकल वाला भी है, इसी में है, आपको मैं इलेक्ट्रिकल वाला भी, इलेक्ट्रॉनिक्स दिखा दिया था। हाँ, ये इलेक्ट्रिकल वाला है, ये आपका इलेक्ट्रिकल वाला ट्रेड है। इलेक्ट्रिकल वाले में कौन-कौन से आएंगे, हाँ ध्यान दीजिए। इस इलेक्ट्रिकल वाले में आपके क्या है कि जब इलेक्ट्रिकल इंजीनियर आप चूज करेंगे तो इसमें electrician, instrument and mechanic, wireman, armature and coil winder, refrigeration and air conditioning mechanic, ये आपके किसके लिए आते हैं, इलेक्ट्रिकल इंजीनियर के लिए चूज करने के लिए आएंगे कि इनमें से आप कोई पेपर दे दीजिए, ठीक है। तो इनमें से आप पार्ट बी में जो सीबीटी टू में क्वालिफाइंग होता है उसका कोई असर नहीं होता है, ठीक है, बस आपको क्वालिफाई करना होता है, वो पेपर आपको यहां से चूज करना होगा। वो आपके सीबीटी टू, जब आप सीबीटी वन आप पास कर लोगे, सीबीटी टू के पार्ट बी में इसका पेपर कराया जाता है, तो ये ध्यान रखिएगा। तो एक एक स्टेप मैंने आपको बता दिया कि कैसे आपको फॉर्म फिल करना है। इसके बाद से यहाँ पर लास्ट में आप जैसे यहाँ पर करने के बाद सब कुछ सबमिट करने के बाद आप सीधे पेमेंट करेंगे, पेमेंट आपका सक्सेस होगा और फॉर्म आपका सबमिट हो जाएगा। अगर आपको कोई दिक्कत होती है तो आप वीडियो के कमेंट में जरूर बताइए, हम पूरी कोशिश करेंगे कि आपके समस्याओं का समाधान किया जाए। और जो बच्चे तैयारी करना चाहते हैं, मैं बार-बार बोल रहा हूं कि Pariksha Plus मात्र चार सौ निन्यानवे रुपए में, चार सौ निन्यानवे रुपए में आपको एएलपी और टेक्नीशियन दोनों, क्योंकि टेक्नीशियन की भी आने वाली है, इसकी भी, दोनों के बैच जो हैं आपके सीबीटी वन और सीबीटी टू, इन दोनों का प्राइस जो है मात्र चार सौ निन्यानवे में ही आपको ये बैच दिया जा रहा है। आप Pariksha Plus ऐप इंस्टॉल कर लें या live dot Pariksha plus dot O R G से जाकर आप बैच से जुड़ सकते हैं। कोई दिक्कत कोई समस्या है तो आप इन नंबर पे कॉल कर सकते हैं, ठीक है। आप इन नंबर पे कॉल करके आप अपनी समस्याएं बता सकते हैं। <clears throat> चलिए, और कमेंट में भी आप बता दीजिएगा जो भी आपको फॉर्म फिल करने में समस्या हो रही है। और बाकी जो डॉक्यूमेंट से रिलेटेड है मैं एक वीडियो और डाल दूंगा आप लोगों की कि क्या-क्या डॉक्यूमेंट जरूरी है, कास्ट सर्टिफिकेट कब का होना चाहिए, सेंट्रल का होना चाहिए, स्टेट का होना चाहिए, ठीक है, ईडब्ल्यूएस कब का होना चाहिए, ये सब चीजें मैं आपको एक नेक्स्ट वीडियो में आपको बता दूंगा। फिर उसके बाद से आपको अगर और कोई दिक्कत होती है तो जरूर बताइएगा, हम पूरी कोशिश करेंगे कि उसका समाधान निकाला जाए। तो चलिए इसी के साथ मैं आप सभी से विदा लेता हूं। मस्त रहिए, स्वस्थ रहिए, जबरदस्त रहिए।